बहकी सभी जुबा हैं हम हैं हजारों में अब की कमे जरा है हर चीज खास है अब है जो है वसमा है तुम्रे सखी तो रबा है हेलो फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप सब आई होप आप अच्छे ही नहीं बहुत अच्छे होंगे तो जैसे कि आपको टाइटल देखकर पता चल ही चुका होगा कि हमारा फर्स्ट व्लॉग होने जा रहा है तो हमारे फर्स्ट व्लॉग में आपका स्वागत है तो सारी बाते करे बाद में तो सबसे पहले तो आपको दिल से धन्यवाद हमारी वीडियो पर क्लिक करने के लिए तो फ्रेंड्स जैसे कि हमारा ये फर्स्ट ब्लोग है अगर मुझसे कोई गलती हो तो माफ करना तो फ्रेंड्स मेरा नाम अजीत है मैं उत्तर परदेश के एक छोटे से गाउं का रहने वाला हूँ मेरे घर में कुल पांस चदसे हैं एक मेरी बड़ी दिदी एक मेरा छोटा वाई और मम्मी पापा और एक मैं खुद जो आपसे बात कर रहा हूँ और मैंने हाल ही में अभी 12 वी की परिच्छा दी है जिसका रेजल्ट आना अभी बाकी है तो दोस्तों मैं काफी दरों से सोच रहा था व्लॉग सूट करने के लिए तो मैंने उन सारी चीयों की अरेंजमेंट भी कर ली जिन चीयों की व्लॉग उनाने के लिए जरूवत पड़ती है तो मैंने एक देशी तरीके से ट्राइपोर्ट भी बना लिया तो मेरे साथ होता ये था कि मैं जैसे ही सूट पर निकलता था तो मुझको कुछ समझ नहीं आता था क्या कहूं क्या बोलूं क्या ना बोलूं तो फिर मैं मायूस होका घर पर वापस लोट आता था तो मैंने सोचा क्यों ना अपनी दिल की बात आपको बताई जाए तो मैं अब जो भी बोलूंगा दिल से बोलूंगा तो finally मैं अपने घर से थोड़ी दूर ब्लोग सूट करने के लिए आया हुआ हूँ तो अब साम के 6 बज रहे हैं दिन में काफी गर्मी होती है तो मैं इसलिए इस टाइम पर आया हूँ तो दोस्तो जैसे कि मैं गाउं से बिलोंग करता हूँ तो मैं आपको बड़ी बड़ी बिल्लिंग्स तो नहीं दिखा सकता तो वैसे ही मुझे अपनी चोटी सी सुरुवात में आपकी सपोर्ट की बहुत ही ज़्यादा जरुवत है मिलते हैं आपको एक और न्यू ब्लोग के साथ अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थांपको अप्राइब